हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ छोटे बैंगन की एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, ये खाने में भी उतनी बढ़िया बनती है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो इसके लिए करना क्या है कि मैं यहाँ पे छोटे वाले बैंगन ले रही हूँ, ये लगभग आधा किलो बैंगन है। सबसे पहले हम इसके कट लगाएँगे, जैसा कि वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही आपको कट लगाना है। इससे क्या होगा कि हमें ये भी पता लग जाएगा कि ये जो बैंगन है अंदर से ख़राब तो नहीं है और हमें इसमें मसाला भरना है बाद में। तो कट लगा के इसको हम साइड पे रख देंगे और इसका मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए मैं ले रही हूँ एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। और इसमें सरसों का तेल डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक मसाला तैयार कर लेंगे। ये मसाला बन चुका है और अब हम इसे भरेंगे इन बैंगन में। धीरे धीरे करके हम ये जो स्टफिंग है इसमें भर देंगे और सारे जो बैंगन हैं हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। सारा मसाला मैंने इसमें भर लिया है और ये हमारे सारे जो बैंगन हैं ये मसाला भर के तैयार हैं। और अब हम इसकी सब्ज़ी तैयार करेंगे। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में मैं ऑयल ले रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच कटा हुआ लहसुन और आधा चम्मच कटा हुआ अदरक। और इसके बाद हमने जो मसाला भरा था बैंगनों में, वो बैंगन हम इसमें डाल देंगे और इसे पकाएँगे लगभग आठ से दस मिनट के लिए। आपको इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पकाना है और धीरे धीरे हमें बीच में इसके चेक करते रहेंगे कि ये पके हैं या नहीं। ऐसे ही हिलाते हुए हम इसे थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहेंगे और ढककर पका लेंगे। इसे रखे हुए लगभग आठ से नौ मिनट हो चुके हैं और अब हमें क्या करना है कि ये जो बैंगन है हमें इसे निकाल लेना है एक प्लेट में। ये अभी पूरी तरह नहीं पके हैं, इसको बाद में हम दोबारा पकाएँगे। इसे हम साइड पे रख देंगे और इसका हम मसाला तैयार करेंगे। सेम कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ कटे हुए प्याज। ये लगभग एक कटा हुआ प्याज मैंने इसमें डाला है। ये बड़ा प्याज मैंने यहाँ पे लिया था और ये अच्छे से भुन चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे दो कटे हुए टमाटर। इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर और कटी हुई हरी मिर्च। यहाँ पे हम ये जो नमक, हल्दी और मिर्च है बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे जितना कि इसमें मसाले के लिए ज़रूरत है, क्योंकि हमने मसाला इसका पहले ही बैंगनों में भरा हुआ है तो ज़्यादा हमें नहीं डालना है। तो आप देख रहे हैं कि इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसे ढककर हम फिर से पाँच से सात मिनट पकाएंगे। और ये हमारी जो छोटे बैंगन की सब्जी है ये ऑलमोस्ट बन चुकी है और अब हम इसे गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ। और ये बहुत ही बढ़िया और देखने में बहुत ही टेस्टी हमारी ये छोटे बैंगन की रेसिपी बनके तैयार है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.